चौखट पे चल के आए हैं।
तो चलिए friends, कुछ नया सीख लेते हैं। भाई साहब के लिए हमेशा कुछ ना कुछ हटके कुछ नया लेके आते हैं। तो friends आज भी भाई साहब के लिए कुछ हटके कुछ नया लेके आए हैं। जैसा कि स्टार्टिंग में आपने स्टेटस देख लिया, वैसा का वैसा सेम टू सेम बनाना सिखाएंगे, बस लास्ट तक बनी रहेगा। और किसी भी प्रकार की आपकी प्रॉब्लम हो तो इंस्टा पे मैसेज करिएगा। और जो सामग्री है वो आपको लेने की ज़रूरत नहीं है, पिक ही चाहिए। जिस पे आप बनाना चाहते हो तो वहाँ किसी भी फ़ोटो पे बना लीजिएगा। ये सेम फ़ोटो चाहिए तो इंस्टा पे ले लीजिएगा। तो friends आपको क्या कर लेना है, आपको प्ले स्टोर पे जाना है, ये ऐप इंस्टॉल कर लेना है। ये नहीं आपसे इंस्टॉल हो रहा तो आप दूसरा फ़ोन जो है, मैंने टिप्स एंड ट्रिक्स भी दिए हैं, वैसे कर लीजिएगा तो ये काम करने लग जाएगा। अब friends आपको क्या कर लेना है, इसको ओपन कर लेना है। इस तरीके से ओपन करने के बाद आपको बीच वाले इस तरीके से यहाँ पे आना है। आपको गैलरी से आपको पिक ले लेनी है, तो मैं ये पिक ले लेती हूँ। और लेने के बाद आपको क्या कर लेना है friends, इसके जो है इस तरीके से थोड़ा सा इसको जूम कर देना है पहले है। और इस तरीके से यदि सपोर्ट नहीं भी कर रहा हो तो मैं बता रही हूँ, बस आपको थोड़ा सा इसको जूम तरीके से ये पट्टी इसको कर देना आप इस तरीके से, तो ये खुल जाएगा पूरी तरीके से। इसके अंदर जो ऑप्शन होंगे वो अपने पास आ जाएंगे। और अब friends ये जो ऑप्शन है ये आपके पास आ जाएंगे। तो ये आई जो है, आई वाले के अंदर आपको सेट कर देनी है, सेट नहीं हो तो सेट कर देनी है। और जो मुख है आपको कितना खोलना है वो इस तरीके से सेट कर लेना है। ज़्यादा खोलना है तो थोड़ा सा इसको बढ़ा देना है इस तरीके से। फिर आंखें के ऊपर इस तरीके से आ जाना आपको थोड़ा सा ये इस तरह। अब friends है आपको देखो ये सेकंड आंख है, इसके ऊपर इस तरीके से, इस तरीके से इसको थोड़ा बढ़ा सकते हो। देखो साइज जो है आंख की, रेड वाली आप साइड देखोगे तो इस तरीके से आप छोटा करना चाहते हो तो इससे छोटा कर लेंगे, और ये ऐसे बढ़ाना चाहते हो तो बढ़ा लेंगे, इससे आप छोटा कर लेंगे। और इससे ऊपर की साइड आपको इस तरीके से आंख बड़ी कर लेंगे। और थोड़ा सा रोटेट करना हो तो इस तरीके से कर लेंगे, और इस तरीके से आपको कर लेना है। और नहीं हो तो हाथ से इस तरीके से आपको रख लेना है। तो कुल मिला के जो आंखें हैं, आंखें की पोजीशन है उसको सही से सेट कर लेना है ताकि अच्छे से ब्लिंक हो। हाथ से।
इसके बाद आपको क्या कर लेना है friends, ओके कर देना। ठीक है friends, ओके करने के बाद देखो ये फर्स्ट वाला जो है आँख ब्लिंक करने का है, सेकंड वाला है जो है ये थोड़ा मुस्कुराएगा साथ में, तो हमको मुस्कुराने वाला ही पोज चाहिए था। इसके बाद आपको थर्ड वाला जो है ये थोड़ा रोएगा। ठीक है friends, ये मुख जो है अब सही नहीं खुल रहा है, अभी मैं वापस से थोड़ा कर देती हूँ इसको, और ये जो है एंग्री होगा इस तरीके से, तो मुख वाला पोजीशन जो है सही नहीं आया। तो इसके लिए आपको क्या कर लेना है, एडिट के अंदर फिर से आना है और यहाँ पे इस तरीके से थोड़ा कर लेना है। अब friends मैं इस तरीके से रख के देख रही हूँ कि मुख अच्छे से खुल रहा है या नहीं। इसके बाद फिर से मैं एक बार इसको एडिट कर लूँगी। अब देखते हैं जब ये मुस्कुराएगा तो मुख अच्छे से खोल रहा है या नहीं खोल रहा, तो ये टेढ़ा ही हो रहा है। तो इसके लिए फिर से एक बार आपको एडिट के अंदर जाना है इस तरीके से और इसको सही से पोजीशन लेवानी है। तो एक बार ये पोजीशन में करके देख लेती हूँ कि मुख सही से खोल रहा है या नहीं। तो अब देखिए ये मुख जो है सही से खोलने लग गया है, यानी जो पोजीशन है थोड़ा सा स्पेस देके है। अब आप देखेंगे सेकंड वाले से ये मुस्कुराता है तो इसका मतलब ये होठ जो है सही से खुलने लगे। तो ये जो आप काम करके देखोगे तो friends अपने आप ही आपको आ जाएगा। ये, अब आपको क्या कर लेना है friends, इसको जो है आपको रिकॉर्ड कर लेना है यहाँ इस तरीके से, और इसको आपको चलाना नहीं आता
वीडियो के ऊपर आई बटन में लिंक है, उसे देख लें।
है, वीडियो को चलाना कैसे चलाते हैं इसको तो देख लीजिएगा। तो ठीक है friends, ये काम हो गया हमारा। ये जो है अब सेव कर लेंगे हम। इसके बाद आपको क्या कर लेना friends, friends आपको क्या कर लेना है, Alightmotion ऐप के अंदर आना है। इस तरीके से प्लस वाले आइकन पे आना है। नाइन सिक्सटीन का ये रेशियो एक हज़ार eighty P sixty pixel black screen के साथ क्रिएटिव प्रोजेक्ट। सबसे पहले friends जहाँ आपकी मीडिया है वहाँ से आपको वो वीडियो ले लेना है पहले, तो उसके बाद आपको ऑडियो ले लेना है। तो सबसे पहले मैं वीडियो ले लेती हूँ। तो ये जो है ये वीडियो जो अपन ने बनाया था वो है, थोड़ा सा इसको मैं अच्छे से सेट कर दूंगी ताकि ये स्क्रीन का जो रिकॉर्ड हुआ है वो सही से हो जाए। अब friends आपको गाना लेके आना है तो गाना ऑडियो और वीडियो किसी से भी आप ले सकते हो। तो मैंने पहले से वीडियो बना रखा है इसका दूसरे जो मोबाइल के अंदर, तो वहाँ से मैं ले लेती हूँ ब्लूटूथ के थ्रू। तो और friends ये जो है इसमें से एक्सट्रैक्ट ऑडियो कर लेते हैं। इस तरीके से आपको थ्री डॉट पे जाके एक्सट्रैक्ट ऑडियो और वीडियो को डिलीट कर देना।
अब हमारा जो है ऑडियो है और वीडियो दोनों आ चुके हैं। अब आपको क्या कर लेना है friends, जैसे ये आपका गाना जो है सेवनटीन या एटीन सेकेंड का है और जो ये वीडियो है थोड़ा सा बड़ा है, तो आपको यहाँ देख लेना है जो आंखें हैं यहाँ पे बंद हो रही है, तो आपको क्या कर लेना है, इसकी एक कॉपी कर लेना, कॉपी कर लेना और यहाँ पे आके आपको पेस्ट कर देना। पेस्ट कर लेने के बाद आपको वो जो गाना है वो तो आपको हट जाए। और अब आपको क्या कर लेना, आंखें जहाँ ये देखिए यहाँ आंखें बंद हो रही है, ठीक है, लास्ट के अंदर आंखें इस तरीके से बंद हो रही है, तो आंखें जहाँ खुल रही हो यानी पोजीशन जो है मिला लेनी है, यानी ये आंखें बंद हो रही है यहाँ पे, तो यहाँ पे जो जस्ट है आंखें खुल खुली हुई होनी चाहिए, यानी कुल मिला के आपको वो पोजीशन जो है आ, मिला लेनी है। ठीक है friends, इस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ। तो दोनों इस तरीके से आपको मिला लेना है। मिला लेने के बाद आपको क्या कर लेना friends, स्टार्टिंग के अंदर आना है, एक इफेक्ट ऐड कर लेना है, कलर और लाइट के अंदर मिल जाएगा, एक्सपोजर गामा। यहाँ पे आपको बीट के अनुसार भी आप करना चाहते हो तो बीट के अनुसार कर सकते हो। तो मैंने क्या स्टार्टिंग के अंदर ही आ, किया था, एक स्टार्टिंग के अंदर दिया था और एक बीट के अंदर श्री राम आए हैं तो वहाँ पे दिया था। तो वहाँ पे आपको क्या कर लेना, पूरा इसको दो कर लेना। और जब बीट थी तभी मैंने उसको दिया था, तो मैं आपको सुन के बता देती हूँ। ये वाले गाने पे ही आप बना रहे हो तो मैंने दो जगह दिया था इसको, एक स्टार्टिंग के अंदर और एक जहाँ श्री राम आए तो वहाँ मैंने उसको इस तरीके से गामा दिया था। तो यहाँ पे जो चौदह पॉइंट सात है, यहाँ पे मैंने एक बीट दिया था। यहाँ पे मैं जो है यहाँ पे एक्सपोजर के अंदर आ जाऊँगी, एक यहाँ पे, एक इस तरीके से, और दोनों के बीच में मैंने इस तरीके से इसको फुल पूरा कर दिया था। श्री राम आए हैं। और इस तरीके से आप जैसे भी आप देना चाहते हो तो इसको आप दे सकते हो, ऐसे वो नहीं है कि मैंने आ, अब आपको क्या कर लेना है, जो है ये वाला आपको कुछ नहीं, इसको इस तरीके से पहले कॉपी कर लेना। कॉपी कर लेने के बाद इसके अंदर जो सेकंड वाला पोर्शन है इसके अंदर भी आपको इस तरीके से सेट कर देना। और जहां आप इसको बीट देना चाहते हो लास्ट के अंदर, तो मैंने थोड़ा सा इसके लास्ट के अंदर एक बीट इस तरीके से मैंने इसको दिया था लास्ट के अंदर।
तो इस तरीके से ये जो बीट है वो सही से वर्क करने लग जाएगा। वैसा का ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। जो है थोड़ा सा रैम और प्रोसेसर अच्छा हो उसी के अंदर friends ये वर्क करता है। तो दो, तीन जी बी से अधिक जो रैम है उसके अंदर उसको लेके आप अदर ऐप को हटा देना थोड़ी देर के लिए जब आपको काम करना हो। तो थोड़ी सी टचिंग में इसकी प्रॉब्लम आती है, वो आप थोड़ा सा हल्के से आप बैठ के अच्छे से आप काम करोगे ना तो सही हो जाएगा आपसे। तो thank you.